हेलो फ्रेंड्स, मैं साक्षी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल aapkikaksha पे। आज का जो हमारा क्लास है वो होगा झारखण्ड में अंग्रेज़ों का प्रवेश। तुम लोग आज देखेंगे कि झारखण्ड के किस क्षेत्र में अंग्रेज़ों का सर्वप्रथम प्रवेश होता है, कब होता है और क्या कारण होता है झारखण्ड के क्षेत्र पर प्रवेश करने का या अधिकार करने का। तो एक एक करके हम लोग सब देखेंगे। चलिए आज का क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो झारखण्ड में अंग्रेज़ों का प्रवेश देखने से पहले हम लोग थोड़ा देख लेते हैं कि भारत के क्षेत्र पर अंग्रेज़ों ने कब प्रवेश किया था और क्या उद्देश्य था उनका यहाँ पे प्रवेश करने का। तो भारत में उन्होंने 1600 ईस्वी में अपना आगमन किया था, ठीक है। मतलब अंग्रेज़ों का आगमन भारत के क्षेत्र पर कब होता है, तो 1600 ईस्वी में होता है। उस समय यहाँ के जो मुगल शासक थे वो कौन थे, अकबर थे, ठीक है। तो 1600 ईस्वी में जब अंग्रेज़ों का प्रवेश होता है भारत पे तो उस समय मुगल शासक होते हैं अकबर, तो उन्हीं के समय अंग्रेज़ों का प्रवेश होता है। और उद्देश्य क्या होता है इस क्षेत्र में प्रवेश करने का, तो उद्देश्य होता है व्यापार, ठीक है। बिजनेस करने के लिए वो यहाँ पे आते हैं, व्यापार करने के लिए आते हैं। कौन? अंग्रेज़ भारत पे व्यापार करने के लिए आते हैं। और इनका उस समय किस रूप में ये आए थे, तो ये एक कंपनी के रूप में आए थे जिनका नाम था ईस्ट इंडिया कंपनी। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में भारत पे अंग्रेज़ों ने प्रवेश किया, ठीक है। और इसके बाद क्या होता है कि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में क्या होता है कि एक इलाहाबाद संधि होती है। क्या होती है? एक इलाहाबाद संधि होती है जिसमें से अंग्रेज़ों को दीवानी अधिकार मिल जाता है। क्या मिलता है? दीवानी अधिकार मिल जाता है। किस क्षेत्र का दीवानी अधिकार मिल जाता है? तो बिहार, बंगाल और उड़ीसा का, ठीक है। बिहार, बंगाल और उड़ीसा का दीवानी अधिकार मिल जाता है अंग्रेज़ों को। किसके तहत? तो इलाहाबाद संधि के तहत, जो हुआ था कब? सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था। तो अंग्रेज़ों को जब बिहार और उड़ीसा और बंगाल का जो दीवानी अधिकार प्राप्त हो जाता है, उसके बाद वो यहाँ पे कर ले सकते हैं, ठीक है। इस क्षेत्र पर अधिकार कर लेते हैं और फिर यहाँ के विभिन्न शासकों से वो कर ले सकते हैं, इसका अधिकार उन्हें प्राप्त हो जाता है। तो फिर उस समय जब बिहार और बंगाल और उड़ीसा पे इन्होंने अधिकार किया, दीवानी प्राप्त हुआ इनको, तो बिहार का ही अंग था झारखंड। क्या था? बिहार का ही एक अंग था झारखंड, ठीक है। तो झारखंड बिहार से अलग नहीं था उसमें, उसमें बिहार और झारखंड एक था और झारखंड को बिहार के साथ ही उस समय रखा गया था। तो फिर इसके बाद हम लोग देखेंगे अब कि झारखंड के क्षेत्र में जब अंग्रेज़ों का प्रवेश होता है, उसमें यहाँ पे विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न राजवंश होते हैं।
और हम लोग झारखंड के क्षेत्रीय राजवंशों के बारे में पढ़ चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, आप लोग जाके देख सकते हैं। तो झारखंड के विभिन्न क्षेत्रीय राजवंश होते हैं उस समय जब अंग्रेज यहाँ पे प्रवेश करते हैं तो कौन कौन होते हैं? तो छोटा नागपुर खास में होता है नागवंश, सिंहभूम का क्षेत्र में होता है सिंहवंश, पलामू का क्षेत्र में चेरो वंश, हजारीबाग है, मानभूम है, रामगढ़ राज्य है। इन सभी के बारे में हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे कि कब कब किसने कौन कौन से राजवंशों पर अधिकार किया, किस क्षेत्र पर कब आक्रमण हुआ, ये सब हम लोग नेक्स्ट आने वाले क्लासेस में देखेंगे, ठीक है। तो झारखंड के क्षेत्र में सबसे पहले अंग्रेज़ों का प्रवेश जो है वो हुआ था कब? सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में हुआ था। परंतु उनको संपूर्ण झारखंड के क्षेत्र पर अधिकार करने में, पूरा झारखंड पर अधिकार करने में उनको कुल सत्तर साल का समय लगा। कितना साल का? सत्तर साल का समय लगा, मतलब सात दशक लग गया उनको यहाँ पे अधिकार करने में। कब से कब तक? सत्रह सौ सड़सठ से लेकर के सैंतीस, अठारह सौ सैंतीस तक, ठीक है। तो सत्रह सौ सड़सठ से अठारह सौ सैंतीस तक यहाँ पे विभिन्न क्षेत्रीय राजवंश जो थे उन्होंने इनका विरोध किया, बहुत सारी लड़ाइयाँ हुई और अंततः सत्तर साल बाद इन्होंने इस क्षेत्र पर कब्जा कर लिया पूर्ण रूप से, ठीक है, पूर्ण रूप से अधिकार कर लिया। परंतु उसके बाद भी जो विरोध था अंग्रेजों के विरुद्ध वो रुका नहीं, धीरे धीरे चलते रहता था और बहुत सारे विरोध हुए हैं, बहुत सारे विद्रोह हुए हैं जिनके बारे में हम आने वाले क्लासेस में पढ़ेंगे, ठीक है। तो झारखंड के क्षेत्र में अंग्रेजों का जो प्रवेश है ये चैप्टर हम लोगों का खत्म हो जाएगा। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे जनजातीय विद्रोह के बारे में कि विभिन्न जनजातियां जो झारखंड के क्षेत्र में निवास करती हैं उन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध कब कब कौन सा विद्रोह किया, ठीक है, और उसका परिणाम क्या हुआ, किसने विद्रोह किया, ये सब पढ़ेंगे। तो अभी फिलहाल हम लोग देख लेते हैं कि झारखंड में अंग्रेज़ों ने प्रवेश किया और उसके बाद उनको सत्तर साल लग गए यहाँ पे संपूर्ण रूप से अधिकार करने में, ठीक है। और सर्वप्रथम बात करें कि सबसे पहले किस क्षेत्र पर उन्होंने अपना अधिकार किया था या कब किया था, तो कब किया था तो उसका तो मैंने बताया सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में ये सबसे पहले आए। और कहाँ पे किया था तो सिंहभूम के क्षेत्र पर, ठीक है। सबसे पहले इन्होंने अधिकार कहाँ पे किया? सिंहभूम के क्षेत्र पर, या फिर आक्रमण बोल सकते हैं कि कहाँ पे किया, तो सिंहभूम के क्षेत्र पर किया, ठीक है। यहाँ तक हमारा क्लियर है। अब हम लोग थोड़ा कारण देख लेते हैं कि झारखंड के क्षेत्र पर आक्रमण करने का या यहाँ पे प्रवेश करने का अंग्रेजों का क्या कारण रहा होगा, क्या उद्देश्य रहा होगा, तो देखते हैं। तो पहला कारण तो यही था कि प्राकृतिक संसाधन संपन्न था। तो हम लोग जानते हैं कि झारखंड का जो क्षेत्र है वो प्राकृतिक संसाधनों से संपन्न है, ठीक है, मतलब यहाँ पे प्राकृतिक संसाधनों की कोई भी कमी नहीं है। तो फिर झारखंड के क्षेत्र पर प्रवेश का सबसे पहला कारण तो यही हो जाता है कि प्राकृतिक संसाधन संपन्न था। दूसरा कारण क्या है? तो दूसरा कारण है कि बंगाल से बनारस को जाने वाला सुरक्षित मार्ग उन लोगों को चाहिए था। किनको चाहिए था? अंग्रेजों को। तो यहाँ पे झारखंड के क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा वन एवं झाड़ियाँ थी, तो यहाँ पे बहुत घना जंगल होता था, इसीलिए कोई आक्रमण इन पे आसानी से नहीं होता, क्योंकि घना जंगल होता था, ढूंढना भी मुश्किल होता और डर भी लगता, इसीलिए इन पे कोई जल्दी से आक्रमण नहीं करता। इसीलिए ये रास्ता जो इनको बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित लगता था झारखंड का, ठीक है। तो फिर बंगाल से बनारस की ओर जाने वाला सुरक्षित मार्ग जो था उसके लिए भी इन्होंने यहाँ पे प्रवेश किया झारखंड पे। और विद्रोही जमींदारों द्वारा झारखंड को शरण स्थल बनाना, तो जो विद्रोही जमींदार थे जो अंग्रेज़ों की अधीनता स्वीकार नहीं करते थे और विद्रोह करते थे, वो लोग क्या करते थे, झारखंड को शरण स्थल बनाते थे, क्योंकि यहाँ पे जंगल था तो फिर वो आराम से छुप सकते थे, आसानी से छुप सकते थे, इसीलिए वो यहाँ को शरण स्थल बनाते थे, ठीक है। मतलब झारखंड को वो शरण स्थल बनाते थे, यहाँ पे छिपते थे। और अंग्रेज़ों ने सोचा कि अगर हम लोग इस क्षेत्र पर अधिकार कर लेंगे, यहाँ के सारे शासक हमारे अंदर रहेंगे, तो फिर ये जो शरण स्थल इनका है ज़मींदार, तो फिर हम लोग बात कर सकते हैं विभिन्न शासकों से कि वो इन ज़मींदारों को शरण ना दें, ठीक है, विभिन्न ज़मींदारों को शरण ना दें, इस बारे में बात कर सकते थे वो झारखंड के जो विभिन्न क्षेत्रीय राजवंश के शासक थे उनसे। तो ये भी एक कारण था। और एक कारण था कि मराठा आक्रमण से सुरक्षा वो चाहते थे, मराठा आक्रमणों से सुरक्षा चाहते थे कौन, अंग्रेज, इसीलिए उन्होंने क्या किया, इस क्षेत्र पर प्रवेश किया। कहाँ पे, तो झारखंड पे प्रवेश किया और यहाँ पे अधिकार किया, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा टोटल क्लियर है। तो हम लोग क्या क्या देखें कि झारखंड के क्षेत्र पर अंग्रेज क्यों प्रवेश करते हैं, कब प्रवेश करते हैं, क्या कारण रहता है, और भारत में कब प्रवेश करते हैं, तो भारत में सोलह सौ ईस्वी में प्रवेश करते हैं, क्या उद्देश्य होता है, तो व्यापार, उनका बिजनेस करना मेन उद्देश्य रहता है। और ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में वो भारत के क्षेत्र पर प्रवेश करते हैं। और सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद संधि होती है, जिसमें से अंग्रेज़ों को दीवानी अधिकार प्राप्त हो जाता है बिहार, बंगाल और उड़ीसा का। उस समय झारखंड में बिहार का ही अंग था। और झारखंड में उस समय बहुत अलग अलग क्षेत्रीय राजवंशों का शासन चल रहा था अलग अलग जगहों पे। उनके बारे में हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे, ठीक है। और संपूर्ण झारखंड पर अधिकार करने में उनको सत्तर साल लग गया अंग्रेज़ों को। सर्वप्रथम उन्होंने सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में यहाँ पे झारखंड के क्षेत्र पर आक्रमण किया। कहाँ पे किया, तो सिंहभूम में किया। कारण क्या था झारखंड के क्षेत्र में प्रवेश का, तो प्राकृतिक संसाधन संपन्न था झारखंड, बंगाल बनारस को जाने वाला सुरक्षित मार्ग जो था वो झारखंड हो सकता था उनके लिए, ठीक है, इसके लिए। और विद्रोही जमींदार जो था वो झारखंड में शरण स्थल बना लेता था, मतलब झारखंड के क्षेत्र को वो लोग उपयोग करते थे अपना शरण स्थल के रूप में, यहाँ पे छिप जाते थे वो अंग्रेज़ों से बचने के लिए। इसीलिए उन्होंने सोचा कि अगर हम लोग झारखंड पे कब्जा कर लेंगे, अधिकार कर लेंगे, तो वहाँ के जो शासक हैं, विभिन्न क्षेत्रीय राजवंश के शासक जो हैं, उनसे हम बात करेंगे और उनको कहेंगे कि वो शरण ना दें इनको। और उन्होंने वैसा किया भी, बहुत सारे शासकों से बात की कि वो विद्रोही ज़मींदारों को यहाँ पे शरण ना दें। उसके बाद हम लोग देखें कि मराठा आक्रमणों से ये वे सुरक्षा चाहते थे अंग्रेज, इसीलिए वो लोग यहाँ पे प्रवेश किए झारखंड के क्षेत्र में। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे कि सर्वप्रथम जो इन्होंने प्रवेश किया था सिंहभूम पर, कहाँ प्रवेश किया था? सिंहभूम पर प्रवेश किया था। तो सिंहभूम के कौन-कौन जगह पर कौन-कौन से शासक थे? सिंहभूम के जो पोरहाट क्षेत्र है या ढालभूम क्षेत्र है या कोल्हान का क्षेत्र है, इन पे कौन-कौन से शासक थे, कब किसने आक्रमण किया, क्या-क्या हुआ, इन सभी के बारे में हम लोग डिटेल में जानेंगे, ठीक है। तो आज के क्लास में हम लोग इतना ही रखते हैं। आई होप आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया हो। अगर आप लोग हमारे अदर सोशल मीडिया अकाउंट से जुड़ना चाहते हैं तो उन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और आप लोग अगर पीडीएफ चाहते हैं, नोट्स चाहते हैं, तो आप लोग टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, क्योंकि बहुत ही जल्द वहाँ पे हमारा पीडीएफ आने वाला है। तो आई होप आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया हो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो के साथ।